हेलो फ्रेंज अभी विंटर में हरेचने की सीजन चल रही है तो यहाँ पर मैं आप सभी के लिए हरेचने की एकदम यूनिक रेसीपी लेकर आई हूँ आप इसे एक बार चरूर ट्राय करें अगर विडियो पसंद आता है तो अपने फ्रेंज और फेमिले में सेयर करना मत पूलेगा और मुझे कमिट करके चरूर बताए कि आपको यह मेरी रेसीपी कैसी लगी तो चलिए एक दम यूनिक रेसीपी बनाना सुरू करते हैं नहीं पर इसमें हम हर्य मेरी चलिए के साथ चाज़ को अर्थशह पनिर भी एड़ करने वाल करेंकि तो बीडीयो को इंट तक चरूर तो सबसे पेरे हम पर हर्य चलिए मों में रफ्रेयृकर कर देंगे तो यहांपर मैं 2005 करम हरेय सबस्त ना पाण कर देंगे अब यहाँ पर हम एक विशल आ जाए तब तक इसे हमें बॉल कर लेना है और पका लेना है तो गुकर में हम एक सीटी लगा लेंगे अब हम आगे की प्रोसेस देख लेते हैं तो यहाँ पर मैंने कड़ाय में दो बड़े चमाच तेल गरम होने के लिए रख दिया है तो उसमें हम सबसे पहले हम तीन बड़े प्याज को इस तरह से बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है वो एड़ कर देंगे यहाँ पर हम सब्जी के लिए ग्रेवी बना रहे है तो यहाँ पर हम हरे चने की पंजाबी ग्रेवी वाली सब्जी बना रहे है तो वीडियो को इन तक जरूर देखे तो सबसे पहले हम प्याज को यड़ कर दिया है 10 से 12 लेसिन की कर लिया हरी मिर्चे और एकीच अधर का दिते सी सौते हो जाए तो समय लगाता चलाते हुए तो थोड़ा सब कलर चेंज हो जाए ततक कई जबी साल को यहाँ अब यहाँ पर मेने तमाटेर करेंगे तो यहाँ पर मेंें तीन 钱 कि स्वालिद ऑंस तरह कॉना dengan कर देंक दस्ते बारा काजु यट करेंगे इसे हमारी सब्जी में एकदम क्रीमी टेस्ट आएगा तो यहां पर हम पंजाबी ग्रेवी में चने की सब्जी बनाने वाले तो वीडियो को इन तक जरूर देखे तो इसमें हम थोड़ा सा टमाटर के अनुसा नमट कर देंगे अब हमारे प्याजव टमाटर अच्छे से सौथ हो जाए तब तक इसे हमें पका लेना है तो इसे हम टंकर डाल का 3-4 मिनिट के लिए सौते होने देंगे गेसच यहाँ पर हमने दिमी ही रखनी है अब हमारे प्याजव टमाटर अच्छे से सौते हो चुके है तो इहां पर आप देख शकते एकदम सफ्ट हो चुके है तो इसको हम T Easter कर लेना है तो यहां पर मैंने 100 ग्रम काजु ले लिए है, यहां पर मैं यह सबजी 6-7 वक्तियों के लिए बना रही हूँ, आप अपने इसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं, काजु को हमें हलका सा कलर चेंज हो जाए, तब तक इसे हमें फ्राय कर लेना है, ज्यादा कलर चेंज ना हो जाए उस बात का खास दियान रखें, तो काजु को निकाल लेंगे, अब उसी तेल में हम सब्जी का तड़का लगाएंगे, तो सबसे पहले हम आधा चमच जीरा एट कर देंगे, उसके बाद थोड़ी सी हिंग एट करेंगे, दो चक्री फुल एट करेंगे, और एक तज का टुक और का लेले पारा, हारा लेसुन लेलिया है, उसी हमारी सब्जी में बहुत बड़ीया टेस्ट आता है, तो यहां पर मेंने तिन चमच भर के और लेलिया जिसकर मैं पानी लेलिया है, उसको की जताए, लेटल रवी mines Lag都有 को एट कर झांब भाने हम ठोड़ी थोड़ा पानी मिक्स कर देंगे अब यहां पर देख सकते कि हमारे इस तरह की बनी हैं अ लिक्षचार मे थोड़ा पानीयाड करते। इसको भी निकाल लेंगे और ग्रेवी को ऐसं ननीट को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हमें पका लेना है तो इसे हम ठखन ढालकर तेन से चार मिनित के लिए पका लेंगे जब तक इसमें से अच्छे से ओल अलग नहीं हो जाएं अब 3 से चार मिनिट हो चुक है तो आप देख सकते हैं हमारी ग्रेवी पकना शुरू हो चुक है तो इसमें हम सारे मसाले अट कर देंगे यहाँ पर इस सबजी में थोड़े चीटे बहुत उठते हैं तो आप इस बात का खास ध्यान रखे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम सारे मसाले अट करेंगे तो सबसे पहले हम थोड़ी से अल्दी पाउडर रेट करेंगे यहाँ पर ज्यादा नहीं अट करेंगे उस सबी मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे अब इस अब इस मिक्स करने के बाद वापिस सब्जी को में पकने के लिए छोड़ देना है जब तक के इसमें से अच्छे से ओल अलगना हो जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह किया हमारी की बनी है तो वापिस से प्रवाद इसे हम 3-4 मिनित के लिए पका लेंगे अब 3-4 मिनित हो चुके तो आप चक कर लेते हैं तो अभी आप देख सकते हैं हमार ग्रेई में से बहुत बढ़ी अलग तेल होना शुरू हो चुका है तो इस बात अच्छे से मिक्स कर देंगे अब अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम जो हरे चने हमने वोयल किये थे वह यड़ कर लेने हैं तो सबसे पेले वह यड़ कर देंगे यह हरे चने की सबजी इस ग्रेवी में बहुत ही टेस्टी बनती है तो इसे आप एपर इस तरीके से जरूर ट्राइक करें अब हरे चने को हम ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर देंगे करने के बाद इसमें हम थोड़ा सा स् किसा और से नमक यह यहां करते हगे ज्यादा नहीं है क्योंकि नमक यह हैं H2 कप पानी यह क्व defects है अब यह आप देख सकते हैं हमारी बहुत बढ़िया ग्रेवी में से तेल अलग होना शुरू हो चुका है और हमारी एकदम टेस्टी ग्रेवी वाली सब्जी बन का तयार हो चुकी है एक बार फिर से मिक्स कर देंगे अब यहां पर हम चने के हिसाब से थोड़ा सा नमक एट कर देंगे और थोड़ा सा गरम मसाला एट कर देंगे आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं अब सब्जी को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम काजु एट करेंगे जो हमने फ्राइ करके रखे थे थे थोड़े से मिने गाने सिंग के लिए बचा कर रखे बाकि हम सभी एट कर देंगे काजु को अच्छे से ग्रेवी में मिक्स कर देंगे सब्जी में और वापी से हम एक मिनिट के लिए ठक कर पका लेंगे ज्यादा नहीं पकाना है अब हमारी सब्जी रेड़ी हो चुकी है तो एक मिनिट तक पका लेंगे तो अभी हमारी ग्रेवी अच्छे से बनका तयार हो सब्सक्रियार को सोग्रम पनीर को इस तरहLY से कदडूकस कर लिया है, वहड़ सबजी में काज़ी और पनीर का हम अलके हाथों से मिक्स कर देंगे यहां पर हमने गेस के आज को बंद कर दिया है अब यहां पर हमारी अरे चन्ने काजु और पनेर की सब्जी तैयार हो चुके तो उपर से हम अरा धन्या एड़ कर देंगे तो यह खाने के लिए बहुत टेस्टी लगते हैं तो इससे एक बा रेसिपी कैसी लगी और इसी नहीं नहीं रेसिपी की देखने के लिए चैनल को सब्सक्राब करना ना भूले और वीडियो को लाइक जरूर दे तन्यवाद